Welcome to study 24 Udaipur. इस वीडियो में हम ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, आर्थिक विकास और वृद्धि से संबंधित 10 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हैं जिसे सोल्व करेंगे। सबसे पहला प्रश्न लीजिए आज का, सामान्यतः निम्नलिखित में से कौन सा सूचकांक आर्थिक वृद्धि को मापने के लिए प्रयोग किया जाता है? किसी अर्थव्यवस्था में आर्थिक वृद्धि, Economic growth जो है वो हुई है या नहीं हुई है, कम हुई है या ज्यादा हुई है, इसको मापने के लिए किस इंडेक्स का यूज किया जाता है इनमें से? तो यहाँ पे अगर हम देखें तो आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो होना चाहिए ऑप्शन बी, जो वास्तविक राष्ट्रीय आय है, प्रति व्यक्ति आय है, उसमें वृद्धि को एक तरह से। तो correct answer option B. Next देखिए सेकंड, आर्थिक वृद्धि की अवधारणा है। देखिए आर्थिक वृद्धि को मापने के लिए जो क्वांटिटेटिव फैक्ट्स होते हैं, जो संख्यात्मक माप होते हैं, जैसे कि प्रति व्यक्ति आय हो गया, राष्ट्रीय आय हो गया, इनका प्रयोग किया जाता है। लेकिन आर्थिक विकास को मापने के लिए ये जो संख्यात्मक माप होते हैं, परिमाणात्मक राष्ट्रीय आय, प्रति व्यक्ति आय, इसके अलावा भी जो गुणात्मक तथ्य होते हैं, ठीक है, उनको भी इसके अंतर्गत सम्मिलित किया जाता है। मतलब आर्थिक वृद्धि का जो संबंध होता है वो केवल परिमाणात्मक जो संख्यात्मक माप होते हैं उन्हीं से होता है, जबकि गुणात्मक जो माप होते हैं उसको आर्थिक विकास की अवधारणा में सम्मिलित किया जाता है। इसलिए आर्थिक विकास की अवधारणा अधिक विस्तृत है और आर्थिक वृद्धि की जो अवधारणा है वो आर्थिक विकास की अवधारणा से संकुचित है। तो करेक्ट आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन बी। आर्थिक वृद्धि की जो अवधारणा है वो विकास की अवधारणा की तुलना में संकुचित है। फिर नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से आर्थिक रूप से अन्य अल्प विकसित देशों का संकेतक नहीं है। निम्नलिखित में से आर्थिक रूप से अल्प विकसित देशों में कौन सी विशेषता देखने को नहीं मिलती है? निम्न प्रति व्यक्ति आय, ठीक है, ये संकेतक हैं कि जो अल्प विकसित देश होते हैं वहां पे लोगों की आय कम होती है, मृत्यु दर भी ऊंची होती है। फिर प्राथमिक क्षेत्र में जो श्रम शक्ति का अनुपात है वो कम अनुपात होता है, ये हम गलत कह सकते हैं। तो करेक्ट आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है, जो अल्प विकसित देश होते हैं उनमें आर्थिक रूप से आपको देखना है, ठीक है, तो वहां पे जो श्रम शक्ति है उसका कम अनुपात होता है, ये गलत हो जाएगा हमारा, ठीक है। प्राथमिक क्षेत्रों में अधिकांश जनसंख्या लगी होती है, ये अल्प विकसित देशों की आर्थिक रूप से पूछा हुआ, ये ध्यान रखिए यहाँ पे।
अगला है, किसी अर्थव्यवस्था की आर्थिक वृद्धि दर मुख्य रूप से निर्भर करती है। अर्थव्यवस्था की आर्थिक वृद्धि दर, ठीक है, रेट ऑफ ग्रोथ जो होती है वो किसके ऊपर निर्भर करेगी? श्रम शक्ति में वृद्धि दर के ऊपर निर्भर करेगी, प्रौद्योगिकी सुधार की जो दर है उसके ऊपर भी निर्भर करेगी, राष्ट्रीय आय का जो भाग बचत और निवेश किया जाता है उसके ऊपर भी निर्भर करेगी। तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी। ठीक है, आर्थिक वृद्धि दर जो होगी वो इन सभी तत्वों घटकों के ऊपर निर्भर करेगी। अगला है, निम्नलिखित में से आर्थिक वृद्धि के निर्धारकों में से गैर आर्थिक साधन या गैर आर्थिक तत्व इनमें से कौन सा है? देखिए, प्राकृतिक संसाधन, जनसंख्या वृद्धि, पूंजी संचय, ये सारे एक तरह से क्या होते हैं, आर्थिक तत्वों के अंतर्गत सम्मिलित किए जाएँगे। फेवरेबल लेजिस्लेशन, जो अनुकूल विधान है, कानून है, उसको आर्थिक तत्व के अंतर्गत सम्मिलित नहीं किया जाएगा, वो किसमें आएगा? गैर आर्थिक तत्व में आएगा। नेक्स्ट है, उत्पादन में वृद्धि के साथ आर्थिक विकास संबंधित होता है। ठीक है, जब किसी अर्थव्यवस्था में उत्पादन में वृद्धि होती है तो उत्पादन में वृद्धि होने के साथ साथ में उत्पादन के जो साधन हैं उनकी दक्षता में सुधार हो सकता है। अर्थव्यवस्था में आय का जो वितरण है उसमें समानता में वृद्धि होती है। फिर लोगों को जीवन निर्वाह स्तर, अपनी जो न्यूनतम आवश्यकताएँ होती हैं उनको वो पूरा कर लेते हैं। आत्मसम्मान और आवश्यकताओं से स्वतंत्रता, ये स्थिति हमको देखने को मिल सकती है। तो करेक्ट आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन डी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एडम स्मिथ द्वारा प्रतिपादित स्थिर अर्थव्यवस्था संबंधित हैं। स्टेशनरी स्टेज के जो कंसेप्ट है एडम स्मिथ का, वो किसके साथ में संबंधित हैं? तो स्थिर अर्थव्यवस्था की जो विशेषताएँ होती हैं वो क्या होती हैं? इस स्थिति में लाभ की जो दर है वो कम हो जाती है, निम्न हो जाती है, बिल्कुल सही है। रेंट जो होता है वो बहुत हाई होता है, लगान उच्च होता है, ये भी सही दिख रहा है। उसके बाद में मजदूरी जो होती है वो जीवन निर्वाह स्तर के बराबर हो जाती है। तीनों कथन जो है वो सही है, इसलिए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। एडम स्मिथ के द्वारा प्रतिपादित स्थिर अर्थव्यवस्था, स्टेशनरी स्टेट की जो उन्होंने अवधारणा दी है वो इन सभी विशेषताओं के साथ में संबंधित हैं। अगला देखिए, एडम स्मिथ के आर्थिक विकास के सिद्धांत से संबंधित नहीं है। एडम स्मिथ का आर्थिक विकास का जो सिद्धांत है उसकी प्रमुख विशेषता क्या है कि वृद्धि जो है वो संचय प्रकृति की होती है, लगातार चलती रहती हैं, बिल्कुल सही है।
फिर उसके बाद में पूंजी संचय और बाजार का विस्तार उत्पादन विस्तार के लिए दो आवश्यक शर्तें हैं, ये भी बिल्कुल सही हैं। कैपिटल एक्यूमुलेशन, पूंजी का संचय और मार्केट एक्सटेंशन, बाजार का जो विस्तार होता है वो उत्पादन विस्तार के लिए दो आवश्यक शर्तें होती हैं। फिर उसके बाद में वृद्धि की कोई सीमा नहीं होती है, ये गलत लग रहा है, ठीक है, वृद्धि की भी एक लिमिट होती है, सीमा होती है। और अर्थव्यवस्था में सरकारी हस्तक्षेप नहीं होता है, आर्थिक क्रियाओं के अंतर्गत सरकार हस्तक्षेप नहीं करती है। ये सारी शर्तें एडम स्मिथ के आर्थिक विकास के साथ में संबंधित हैं। तो करेक्ट आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन बी। ठीक है, बी जो है वो एडम स्मिथ के विकास के सिद्धांत के साथ में संबंधित नहीं है। अगला देखिए, एडम स्मिथ के अनुसार श्रम विभाजन की सीमाएं होती हैं। ठीक है, श्रम विभाजन जो होता है उसके लिए उन्होंने मुख्य रूप से दो घटक लिए हैं, एक तो बाजार का विस्तार लिया है और दूसरा पूंजी संचय या पूंजी की जो उपलब्ध मात्रा होती है, दोनों को लिया है, इसलिए करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी। ठीक है, उत्पादन का जो विस्तार होता है उसको समझाने के लिए उन्होंने दो घटक लिया है। फिर आज का जो हमारा अंतिम प्रश्न है, राष्ट्रीय संपत्ति में वृद्धि के विभिन्न निर्धारकों में से एडम स्मिथ ने किसे केंद्रीय स्थान दिया है? ठीक है, एडम स्मिथ का जो सिद्धांत है आर्थिक विकास का सिद्धांत, उसे समझाने के लिए उन्होंने निम्न में से किसे मुख्य स्थान दिया है? श्रम विभाजन को, डिवीजन ऑफ लेबर को, या फिर कैपिटल पूंजी को, या फिर नेचुरल रिसोर्सेज प्राकृतिक संसाधनों को, या फिर डी टेक्नोलॉजी प्रौद्योगिकी को। तो इनमें से अगर हम देखें तो एडम स्मिथ का आर्थिक विकास का जो सिद्धांत है मुख्य रूप से किसके ऊपर आधारित है? श्रम विभाजन की बात करता है। तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए। तो आज की क्लास में इतना ही, नेक्स्ट क्लास में और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को हम देखेंगे।